तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं Samsung मोबाइल में जो कि Samsung Keyboard होता है, कुछ उसके Hidden Features और कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाला हूं। शायद ही बहुत कम लोगों को ही पता होंगे। तो दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा और वीडियो को देखिएगा दोस्तों, ताकि आपको मज़ा आएगा। अगर आप टाइपिंग वाइपिंग करते हैं तो आपका बहुत काम की चीज़ आने वाली है दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा और मुझे कमेंट करके दोस्तों जरूर बताएं कि आपको कौन सा उसका फीचर्स या कोई सा हिडन टिप्स आपको पसंद आई। दोस्तों चलते आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो इसके लिए दोस्तों चलते हैं Samsung Keyboard पे। तो ये मैंने एक चैट खोल ली है, यहाँ पर जाने के बाद मैंने खोल लिया Samsung का कीबोर्ड। तो आप देखेंगे Samsung का कीबोर्ड कुछ इस तरह दिख रहा होगा। तो सबसे पहली जो ट्रिक बताने वाला हूँ वो है टाइपिंग को लेके। आपने देखा होगा पहले अपन जो टाइप करते थे स्वाइप टू टाइप, आपने यूँ यूँ करा तो यूँ करके टाइप कर लेते थे। लाइक देखा आपने, मेरा नाम आ गया Sunny. तो ये आप देख सकते हैं, ऐसा करके यूँ करके आप कुछ भी टाइप कर सकते थे। तो सबसे जो पहली ट्रिक है इसी को लेके। तो आप इसमें क्या कर सकते हैं, इसके लिए आपको करना क्या है, जाना है मोबाइल के सेटिंग के जाने के लिए इस पर क्लिक करना है, यहाँ जाना है सेटिंग में। मोबाइल के सेटिंग में जाने के बाद सबसे ऊपर आपको दिख रहा होगा यहाँ पर स्वाइप टच एंड फीडबैक का ऑप्शन। इस पर जाने के बाद सबसे ऊपर आपको दिख रहा है कीबोर्ड स्वाइप कंट्रोल। आप यहाँ पर जाएंगे, यहाँ पर करना है आपको Cursor control. आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे अब क्या होगा, अगर आप अब चैट पे जाएंगे तो जो पहले स्वाइप टाइपिंग हो रही थी अब देखेंगे अब स्वाइप टाइपिंग बंद हो चुकी है। अब ये कर्सर का काम कर रहा है। अब जहाँ भी आप उसको मूव करेंगे आप देख सकते हैं कर्सर वहाँ पर मूव हो रहा है। अप या अप अप डाउन करने के लिए मैं थोड़ा इसमें एंट्री कर लेता हूँ। तो आप देखेंगे ये ऊपर की तरफ और ये नीचे की तरफ ईजिली मूव होने लगा, जिस पे आप कर्सर की तरह इसको यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत डेफिनेटली अगर आप टाइपिंग करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा डेफिनेटली माउस की तरह इसको यूज़ कर पाएंगे। जो दो दूसरा जो टिप बताने वाला हूँ वो है दोस्तों थीम को लेके, जो कि आपने देखा होगा थीम बहुत इंपॉर्टेंट होती है। लगभग थीम चेंज करना चाहते हैं अपने कीबोर्ड में, तो उसके लिए आपको करना क्या है, मोबाइल की सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ जाना है स्टाइल एंड लेआउट में। जैसे ही आप स्टाइल एंड लेआउट में जाएंगे तो आपको यहाँ पर ऐसे ऑप्शन मिलने वाले हैं। तो सबसे पहला जो ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर आपको कीबोर्ड के थीम्स के ऑप्शन पे जाना है। कीबोर्ड के थीम में ऑप्शन में जाएंगे तो आपको यहाँ पर दो तरह की थीम्स मिल रही हैं, प्री डिफाइंड लाइट और डार्क। जो कि लाइट आपने देख लिया और लाइट मेरे पास लगी हुई है। आप इसको डार्क की तरफ करेंगे तो ये नीचे पूरा ब्लैक हो जाएगा और आप यहाँ से कर दीजिए इसको अप्लाई। तो अब आप देखेंगे ये पूरी तरह से ब्लैक की तरह हो चुका है, जो कि बहुत ही ज़्यादा क्लासिक लगने लगा है। इस पर टाइपिंग करने में भी मज़ा आएगा। तो ये हो गई दोस्तों दूसरी टिप। अब जो तीसरी टिप्स बताने वाला हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पर ऊपर की तरफ एक टूल सा दिख रहा है। ये जो आप देख रहे हैं ना ऊपर, इसको टूल्स बोलते हैं, कीबोर्ड टूल्स। आप इसको हटा भी सकते हैं, आप चाहते हैं कि आपके काम की चीज़ नहीं है तो आप इसको हटा भी सकते हैं। इसके लिए आपको जाना है मोबाइल की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहीं जाना है स्टाइल एंड लेआउट में। लेआउट में जाने के बाद सबसे ऊपर आपको दिख रहा है keyboard tool, keyboard tool bar. आप इसको यहाँ से क्लिक करेंगे और नीचे ऑप्शन आएगा ओके का, तो आप इसको हटा सकते हैं। तो आप देखेंगे ये हट गया है।
पूरी तरह से यहाँ से हट गया। आप यहाँ से इसको क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पर आपको नीचे की तरफ आपको मिल जाएगा, ऊपर से हट के ही नीचे की तरफ आ चुके हैं, जो कि एक सिंपल सा ट्रिक से कोई ज़्यादा कुछ है नहीं। मुझे बहुत अच्छा लगता है तो मैं इसको फ़िलहाल कर लेता हूँ वापस इनेबल, जिससे शॉर्टकट्स ईजीली हो जाते हैं। तो दोस्तों ये तो हो गया आपको एक तरह का थीम मिली। आप चाहते हैं कि और कुछ कलर का भी थीम चाहते हैं जो कि इसमें फ़िलहाल तो है नहीं, तो मैं आपको एक ट्रिक और बता देता हूँ जिससे आप इसको यहाँ से चेंज कर पाएंगे। तो उसके लिए वापस आपको जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको वापस जाना है स्टाइल एंड लेआउट में। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा हाई कंट्रास्ट कीबोर्ड, आप उस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको करना है इसको ऑन। जैसे ही आप इसको ऑन करेंगे आप देखेंगे मैंने येलो की तरफ रखा था तो येलो कीबोर्ड हो गया है, या ब्लैक करेंगे तो ब्लैक कीबोर्ड हो गया है, ब्लैक टू हो गया है और ब्लू करके ऑप्शन आ चुका है। तो ये देख सकते हैं ये पूरी तरह से चेंज हो गया। लाइक ये ब्लैक वाला मुझे थोड़ा सा सही लगा, इस पर जाने के बाद मैंने कर लिया इसको अप्लाई। अब इसकी जो बॉर्डर दिख रही है आपको देख रहे होंगे कीबोर्ड पे वाइट कलर की बॉर्डर आ रही है साइड साइड में, तो आप उसको भी हटा सकते हैं। उसके लिए आपको जाना है वापस, सॉरी कंट्रास्ट में ये नहीं हटेगा, कंट्रास्ट में आपको करना होगा पहले कंट्रास्ट का बंद। यहाँ डार्क में जाएंगे, यहाँ आपको करना है कीबोर्ड को ऑफ, कीबोर्ड बॉर्डर आप देखेंगे पूरी तरह से बॉर्डर हट चुकी है और कीबोर्ड बॉर्डर ऑन करेंगे तो आपको ऐसा दिखाई देगा। तो बॉर्डर और इसका अंतर ये है। और जो सबसे ऊपर ऑप्शन मिल रहा है एडेप्टिव थीम का, इसका मतलब ये है आप देख सकते हैं सबसे ऊपर मिल रहा है एडेप्टिव थीम। इसमें क्या होगा, जब आपका मोबाइल लाइट और डार्क मोड पे रहेगा तो उसके हिसाब से ही ऑटोमेटिक कीबोर्ड का कलर जो है या थीम जो है चेंज हो जाएगी। तो आप इसमें से कुछ भी इसको एडजस्ट कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों जो तीसरा ऑप्शन बताने वाला हूँ जो कि मैं है लैंग्वेज को लेके। आप यहाँ पर एक से ज़्यादा, दो से मतलब कि दो या तीन कितनी लैंग्वेज चाहें आप यहाँ ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद सिंपल ही आप इसको आप देख सकते हैं लेफ्ट एंड राइट इसको साइड ड्रैग करेंगे तो ईजिली आप देख रहे हैं लैंग्वेज चेंज हो चुकी है, लैंग्वेज ईजिली चेंज हो जाती है। और चाहें तो आप, मैंने अभी दो ऐड कर रखी है इंग्लिश और हिंदी, और आप चाहें तो इसमें और भी ऐड कर सकते हैं। ऐड करने के लिए आपको जाना है मोबाइल की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद सबसे ऊपर ये ऑप्शन मिलेगा आपको लैंग्वेज एंड टाइप्स का। यहाँ पर आप देख रहे हैं मेरी दो इनेबल है, इंग्लिश यूएसए एंड हिंदी। आपको और ऐड करना है तो यहाँ जाना है मैनेज इनपुट में, तो यहाँ आपको बहुत सारी आपको देख रहे हैं कितनी सारी मिल जाएगी। लाइक मैं इसमें से और कोई सी भी ऐड कर लेता हूँ, गुजराती, लाइक ये ये मैंने गुजरात ऐड कर ली। ऐड करने के बाद आप वापस कीबोर्ड पर जाएंगे तो आप देखेंगे यहाँ मेरे पास इंग्लिश, गुजराती एंड हिंदी ये तीनों के ऑप्शन आ चुके हैं और जो कि ईजीली यहाँ से ड्रैग होके मूव होना चालू हो चुके हैं। तो बहुत ईजीली ये यहाँ से मूव हो जाता है, आप देख सकते हैं। और जो जो चौथा ऑप्शन बताने वाला हूँ दोस्तों, होता क्या है आपको पता होगा, आप जब स्क्रीनशॉट लेते हैं, स्क्रीनशॉट भी ले लेते हैं या फिर आप कॉपी करते हैं किसी टेक्स्ट को, तो वो यहाँ पर आके क्लिप गार्ड में सेव हो जाता है। उसको देखने के लिए आपको कहाँ जाना है, ये टूल बार का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ आपको देखेंगे थ्री डॉट्स के बगल में आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे तो ये इस पर क्लिक करेंगे तो जितने भी आपने अभी तक स्क्रीनशॉट लिए होंगे, फ़ोटोज़ लिए होंगे या कुछ भी लिया होगा, आप देखेंगे यहाँ पर आपको दिख जाएगा। और सिंपली अगर आपको उसको पेस्ट करना है, आपको बस यहाँ क्लिक करना है और ये यहाँ पर पेस्ट होता जाएगा। तो ये ऐसा बहुत प्यारा काम करता है, ये स्टोर कर लेता है अपने आप से। आप चाहें तो उसको यहाँ से पूरी डिलीट भी मार सकते हैं।
जो कि बहुत मस्त फीचर है। ये सेव करके रख लेता है अपने पास कीबोर्ड पे क्लिप गार्ड में कि आप इसको अननेसेसरी बाद में यूज़ कर पाएंगे, जो कि बहुत मस्त फीचर है। उसके बाद दोस्तों आप चाहते हैं यहाँ पर कुछ मोड चेंज करना, तो यहाँ आपको जाना है थ्री डॉट्स में, साइज़ वाइज चेंज करना, कीबोर्ड का साइज़ चेंज करना। आप जैसे इस पर कीबोर्ड के साइज़ पे जाएंगे तो आपको यहाँ मिलने वाला है मोड का ऑप्शन। जैसे ही आप मोड पे क्लिक करेंगे, आपको दिख रहा है दोस्तों थोड़ा क्लियर, ये मोड पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ तीन ऑप्शन मिलने वाले हैं, standard keyboard, on screen keyboard, on one hand keyboard and floating keyboard. आप जैसे वन हैंड पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे ऐसा हो चुका है, ये वन हैंड के लिए हो गया। आप यहाँ से इधर कर देंगे, इस पर इस पर कर देंगे तो ये इस हैंड के लिए हो जाएगा। तो ये सिंपल ही है, अगर आप एक हाथ से टाइप करना चाहते हैं तो ये आपके लिए काम की चीज़ है। उसके बाद दोस्तों इसमें जो एक और ऑप्शन है फ्लोटिंग वाला, वो फ्लोटिंग वाला भी बहुत अच्छा ऑप्शन है। अगर आप लाइक ये फ्लोटिंग का ऑप्शन जाइए, मोड पे गए, यहाँ फ्लोटिंग कीबोर्ड का ऑप्शन आपको मिलेगा, तो आप इसको कहीं भी ट्रैक कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि नीचे ही, आप जहाँ स्पेस पर जाए वहाँ से ट्रैक करके यहाँ पर टाइपिंग कर सकते हैं। तो टाइपिंग आप देख सकते हैं नीचे होना चालू हो गई है, तो इसको आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं फ्लोटिंग वाले को, जो कि मस्त है। इसको कर लेते हैं स्टैंडर्ड। स्टैंडर्ड करने के बाद आपको यहाँ पर एक टेक्स्ट का ऑप्शन मिल रहा है, ये देख रहे हैं टेक्स्ट एडिटिंग का ऑप्शन मिल रहा है। आप जैसे ही यहाँ पर जाएंगे तो ये आप उसको कीबोर्ड की तरह यूज़ कर सकते हैं। अप डाउन की दी हुई है, एरो की दी हुई है। सिलेक्ट करना चाहें तो यहाँ पर सिलेक्ट करके आप जैसे शिफ्ट क्लिक करके आप यहाँ से सिलेक्ट करना चाहेंगे तो पूरी सिलेक्ट होती जाएगी। आप देख सकते हैं पूरा सिलेक्ट हो गया जहाँ तक चाहें। कहीं यहाँ पर आपको अलग से ऑप्शन दिए गए हैं, कट कॉपी पेस्ट कर सकते हैं एंड then select all भी कर सकते हैं, जो कि बहुत प्यारा फीचर दिया गया है यहाँ पर, जो कि मुझे बहुत पसंद आया। कीबोर्ड की तरह आप इसको यूज़ कर सकते हैं, जो कि बेहतरीन फीचर है। उसके बाद दोस्तों जो कि मैंने आपको एक ऑप्शन बताया था कि आप यहाँ से ऐसे कर्सर कर सकते हैं, एक कर्सर का ऑप्शन आप यहाँ पर माउस के थ्रू भी कर सकते हैं। तो उसके लिए भी आपको क्या करना है, जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ स्वाइप एंड टच का ऑप्शन पे। यहाँ पर जैसी तो दोस्तों जो कर्सर का मैं ऑप्शन बता रहा हूँ उसके लिए आपको जाना है ये touch and hold space bar पे। आपको दिख रहा होगा touch and hold space bar पे। आप जैसे इस पे जाएंगे यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे तीन ऑप्शन, नन, Cursor control. आपको जाना है यहाँ Cursor control पे। जैसे ही आप Cursor control पे जाएंगे तो आप देखो यहाँ पर थोड़ी देर प्रेस करके रखना है, ये प्रेस करके रखेंगे तो आपको Cursor control का ऑप्शन मिल गया। आप देख सकते हैं यहाँ पर इजीली कर्सर पूरी तरह से मेंटेन हो रहा है। यहाँ लिखा भी हुआ आ रहा है Cursor control का, ये नया फीचर भी आया था और जो ऐड हो चुका था हर, आपको इसके लिए Samsung का जो कीबोर्ड है उसको अपडेट कर लीजिए तो आपको ये अपडेट के बाद ये ऑप्शन भी मिल जाएगा। तो दोस्तों ये मेरे हिसाब से जो बेस्ट फीचर थे Samsung Keyboard के, जो मुझे यूज़ करने के बाद पता लगे। दोस्तों इसमें से आपको कोई भी अच्छा फीचर लगा हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं दोस्तों। Thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई please like share and comment जरूर करें। और अभी तक अगर आपने मेरा चैनल Subscribe नहीं किया Subscribe करना ना भूलें और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।